एक टाइम हुआ करता था जब टाटा के तरफ से इंडिका और नैनो जैसी गाड़ियां देखने को मिला करती थी और आज एक वो टाइम है जब अपने को टाटा हैरियर और सफारी जैसे बेस्ट गाड़ी देखने को मिल रही है वैसे देखा जाये तो Tata ने पहले से ही बहुत अच्छा काम किया है और Tata की गाड़ियां लोगों की requirement के हिसाब से रहती थी जिससे लोगों को ज़्यादा benefit हो सके चाहे वो फिर price हो या फिर durability जहां और गाड़ियों में कुछ सालों में ही जंक लग जा रहा है वहां आज भी आपको Tata Nano और Sumo जैसी गाड़ियां रोड़ पर चलती हुई दिख जाएंगी Tata ने टाइम के साथ बहुत बदलाव किया है और अपनी quality को बहुत इंप्रूव भी किया है और आज देखो Tata Harrier और Safari जैसी बेस्ट गाड़ियों को मार्केट में लाँच कर रहा है और साथ में Range Rover और Jaguar जैसी कंपनी को भी ओन करता है तो आज की वीडियो में बस इतना ही मैं आसा करते हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा तो लाइक सियर और सब्सक्राइब